नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। हरियाणा में मुख्यमंत्री तो तय हो चुका है, nayab singh saini ही हरियाणा में मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काबिज होंगे। nayab singh saini तख्ता पलट होने के बाद भी मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काबिज हुए थे। जननायक जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन टूटने के बाद अपने दम पर भारतीय जनता पार्टी ने सरकार का गठन किया। उस दौरान निर्दलीय विधायकों का समर्थन भी था। अब भारतीय जनता पार्टी के तहत मनोहर लाल खट्टर नहीं बल्कि nayab singh saini को मुख्यमंत्री बनाया गया। एक नया चेहरा हरियाणा में निकलकर सामने आया, लेकिन किसी को उम्मीद नहीं थी कि यही नया चेहरा एक बार फिर से मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काबिज हो जाएगा। अब मुख्यमंत्री की कुर्सी पर nayab singh saini तो काबिज हो गए हैं, लेकिन अब अगले दिन यानी कि 17 अक्टूबर को होगा शपथ ग्रहण समारोह, वो भी पंचकुला में संपन्न होगा और उस दौरान मौजूद रहेंगे भारतीय जनता पार्टी शासित, अ, राज्यों के मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित तमाम विपक्षी दलों को भी न्योता भेजा गया है। इस न्योते में देखा जाए तो अभय चौटाला को निमंत्रण भेजा गया है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा को निमंत्रण भेजा गया है, कांग्रेस पार्टी के दिग्गज चेहरों को निमंत्रण भेजा गया है। निमंत्रण उन चेहरों को भी भेजा गया है जो भारतीय जनता पार्टी से अलग हटकर निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरे लेकिन हार का सामना करते हुए नजर आए। यानी कि रानिया विधानसभा सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में उतरे रणजीत सिंह चौटाला को भी निमंत्रण भेजा गया है। दावा किया जा रहा है कि एक भव्य, अ, शपथ ग्रहण समारोह होता हुआ पंचकुला में देखा जाएगा 17 अक्टूबर को और विपक्षी दलों के साथ विपक्षी चेहरे भी मौजूद होंगे। लेकिन रणजीत सिंह चौटाला ऐसा चेहरा है जो भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा रहे हैं। रानिया सीट ना मिलने के बावजूद निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरने के लिए मजबूर हो गए थे। अब रणजीत सिंह चौटाला क्या वाकई शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होते हुए नजर आएंगे या फिर नहीं? अगर ऐसा होता है तो मुमकिन माना जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा भी बन सकते हैं। क्या लगता है आपको, क्या रणजीत सिंह चौटाला ये कदम उठाते हुए नजर आएंगे या फिर नहीं? आपकी राय क्या है कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।